वेलकम बैक फ्रेंट्स तो माई यूट्यूब चनल दा हिमालेन गुरू दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं जी आर्टी क्रिप्टो के ओपर जिसे हम दग्राफ भी कहते हैं अब यह दग्राफ क्या है कैसे काम करता है और इसको इतना मल्टिपल एक्शेंजर पर लिस्ट करन इसली एक्सेबल यहां पर बात किसकी हो रही है इंडेक्सिंग प्रोटोकोल की हो रही है कोई पर कोई भी एपिए बिल्ड कर सकता है पब्लिश कर सकता है ओपन ग्राउंट पे और इस पर्टिकुलर सब चीजों को करने के लिए उनके पास एक सिस्टम चाहिए जिसकी इसल कोई भी डेवलपर से रन करता है किसी प्लैट्फोर्म पर उसको रिजल्ट यहां पर मिल जाते हैं तो इस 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 आ काई आप आप इन फिर उससे प्रॉड जाते हैं और बात कर लेते हैं कि इसमें अलग क्या है दूसरों से ते गुडबाय तो कस्टम सर्वर्स बिफोर दे इस इसके पहले जो सिस्टम थे वह काफी कॉंप्लेक्स हुआ करते थे वहां पर बहुत सारी सिग्निफिकेंट इंजिनियरिंग चाही होती थी हार्डवेर चाही होता था जो बहुत मुश्किल था उस टाइम पर यानिकि वहां कोस्ट काफी लगती लेकिन इसके आने के बा उक्चिन के लिए स्ट्रेज नेट्वोग के लिए पीटु पी नेट्वोक के लिए जो भी एप डबडेटर एंप रहन करते हो जिसे भी आपको करते रिज Lights कर देटिक प्रयक ब्रीयिए एक क्रोफ यानि कि प्रोशेस है इंडेक्स है और एक वेरिफायब वateurs से एन आपको को काम करेगा, DeFi पे काम करेगा, governance, grants and philanthropy, marketplace, entertainment, social media. So these are the things यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा. By combining Web3 protocol, developers can build DApps with powerful new feature for solving the world's greatest challenges. अब इसमें क्या-क्या खास बात है, जिसके हम features की बात कर लेते हैं. Agency, on your identity, data and reputation, reliability, guaranteed to run forever and reliable public infrastructure, interoperability, यानि कि seamlessly switch between DApps हो का, money, programmable money and financial contracts है, security, which is again safe, secure and private, governance, transparent rule that people have a voice in, supported network क्या है इसके, so इनके main supported networks जो है, the following chains are supported in addition to Ethereum, the graph is adding support to the graph network with near an EVM compatible chains, this means that sub graph can be built across chains so that developers have more choices for where to deploy their smart contract, hosted services and the graph network, यानि इथेरियम बेस है, पहली बाद, उसके बाद, डाई है, नियर है, पोलिगोन, बीन बी, सेलो, अवलांश, पी ओए, आर्बिटरियम, फैंटम, फ्यूज, उप्तिमिजम, मून रिवर, औरोरा, मून बीम, तो दोस्तों ये सारी change है, जहां पर graph support कर रहा है, यानि कि graph in particular आपको change पर देखने को मिल जाएगा, उसके बाद, graph network, an open network producing the fastest, cheapest, most reliable way to access data for the crypto community, यानि कि जो crypto community के लिए data provide करने की बात होती है, उसे बहुत ही सस्ते में, बहुत ही fast और बहुत ही reliable way में आपको ये provide करता है, graph network की यहां बात हो रही है, developers, indexer, curator and delegator, यानि कि इन चार माध्यों मों से आप यहां पर data को access कर सकते हैं और उसकी verifiable जिसे हम कह सकते हैं कि पूरे तरीके से आपको first रूप से दिये जाता है, products के हैं इसके, sub graph studio, graph explorer, hosted services, अब coin gecko पे अगर हम इसके tokenomics की बात कर लेते हैं, तो the graph जिसे GRT token भी कहा जाता है, rank किसका 50 है, current price 33.74 की हिसाब से चल रहा है, which means 21.9% की यहां पे हमें एक rise देखने को मिलती है, वजीर एक्स पे 34.53 रूपीस चल रहा है, circulating supply जो है, वो 6 billion के आसपास है, total supply 10 billion के आसपास आपको देखने को मिल जाए, all time high जो था, वो ठीक एक साल पहले था, जब इसने 206 रूपे cross किये थे, all time लोग की बात कर लेते तो ठीक एक साल पहले, December 17 को यह 7 रूपे के करीब-करीब गया था, दोस्तों current price के हिसाब से लाइव चार्ट हम इसका देखते हैं, तो यहाँ पर काफी अच्छा एक rising wedge हमें देखने को मिल रहा है, यहाँ पर हमें उठता नजर आ रहा है, विच मीन्स कि यहाँ पर अभी आने वाले टाइम पर हमें लगता है कि यह काफी और उपर जाएगा, तो कि market काफी यहाँ पर हमें एक अच्छा response दे रही है, हालां कि यह अपने all time high से काफी नीचे है, अगर अपने all time high से काफी नीचे है, क्योंकि रशिया युक्रियन के बीच में तमाब भी खतम नहीं हुआ है, हालां कि अगर आप सोच रहे हैं कि आपने इसमें बहुत कुछ points पर ऐसे जगा पर buy किया था, जो आज काफी ऊपर है, तो आपके लिए सिर्फ एक ही यहाँ पर strategy बनती है, which is to hold, क्योंकि आपने चाहे कहीं पर भी buy किया हूँ, चाहे आपने यहाँ पर buy किया है, चाहे यहाँ पर buy किया है, तो आगर आपको लगता है कि आपने long term holding करनी है, तो आप जरूर उस चीज़ का फाइदा ले सकते हैं, कि आप hold करके जब यह अपने इन areas को cover करके, अपवर्ड मुव्मेंट की और जाएगा, तब आप वहाँ पर अपना exit ले लीजिए, अपना profit निकाल लीजिए गा, क्योंकि हम ऐसा ही करते हैं, बहुत सारे ऐसे investors हैं, जो उस time पर invest करते हैं, जब market काफी अच्छी चल रही होती है, जैसे कि आज की market काफी नीची आ चुकी है, तो लोगों को आज invest करना चाहिए, ना कि यहाँ पर अपनी जो holding जैने बेचना चाहिए, क्योंकि यहीं पर लोग अपना नुकसान करवा बैठते हैं, तो इस चीज़ को दोस्तों जूरूर समझना होगा, और GRT token के रबात की जाए, तो जैसे मैंने आपको बताया, use case काफी अच्छा है, और जो technology हो काफी अच्छी है, तो आने वाले time पे, क्योंकि अगर एक time पे इसने 216 रुपे तक ही गया था, यानि कि 200 प्लस जब एक time पी जाकर, आज 33-34 रुपे के करीब आपको यह बाय करने को मिल रहा है, यानि कि बहुत अच्छी opportunity है आपके पास, आप इस opportunity का फाइदा उठा सकते हैं, और इस particular area में आप invest करके long term hold भी कर सकते हैं, आने वाले time पे यह बहुत easily दोस्तों, बहुत easily यह 50 रुपे के करीब जाने वाला है, जी हाँ दोस्तों, अगले एक दो महिने में यह 50 रुपे को easily cross कर देगा, इस बात को आप त्रूर समझ लीजीगा, तोकि इसके पास resistance हैं, लेकिन जैसे इसका collaborations हैं, multiple sponsors हैं, multiple, affiliations बहुत आरे हैं इनके पास, इनके पास use case काफी अच्छा है, और जो जितने भी data request की जहां बात की जाती है, data compilation की बात की जाती है, APIs को integrate करने की बात की जाती है, जहां पर public data की बात की जाती है, user base की बात की जाये, वहां पर यह काफी अच्छा काम कर रहा है. हम इस चीज़ को जरूर समझना चाहिए कि जिस पर्टिकलर क्रिप्टो का यूज के सच्छा है जिसकी रैंकिंग अच्छी है अगर जैसे कि मैं आपको का यह बिलोव 50 में रैंक कर रहा है यानि कि बहुत अच्छी बात है यानि कि आने वाले टाइम में काफी अच्छा है तो लाइक से सब्सक्राइब धूर कीजिए दोसके थैंक्स और सपोर्ट बाइ